हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे गर्मा गर्म पकौड़े और ये एक यूनिक रेसिपी है, सिंधी रेसिपी जिसे कहा जाता है सन्ना पकोड़ा, जो बहुत ही टेस्टी बनेंगे। ये चाय के साथ मिल जाए तो बहुत ही मज़ा आ जाए। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी कुरकुरे Sanna pakoda.
हेलो फ्रेंड्स, मैं मुस्कान आहूजा और आपका स्वागत है मेरे चैनल Hunar muskan ka पे। ये चैनल जहाँ पे हेल्थ, लाइफ और उसके साथ किचन से रिलेटेड बहुत सारी रेसिपीज और टिप्स, तो चैनल से बने रहिए। वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आइए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं।
एक बाउल ले लेंगे, उसमें लेंगे बेसन। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम बेसन लिया है। साथ में इसमें डालेंगे ओनियन, दो बारीक चॉप किए हुए ओनियन लिए हैं, आप चाहें तो चॉपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच जीरा, दो तीन हरी मिर्च, नमक स्वाद अनुसार, आधा कप धनिया, थोड़ी सी पकौड़ों की सोडा यानी बेकिंग सोडा, और इसमें हमें डालना है पानी। तो पानी एक साथ नहीं डालेंगे। मैंने यहाँ पे 200 ml का कप लिया है, हाफ हाफ करके इसमें डालूंगी। तो पहले मैं फर्स्ट हाफ डाल रही हूँ, पूरा एक साथ नहीं डालेंगे क्योंकि बैटर जो है हमें थोड़ा थिक ही बनाना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम लोग इसका बैटर बनाएंगे। बैटर जो है इडली के आटे से थोड़ा थिक होना चाहिए। देखिए मैंने पहले आधा कप डाला था, अभी थोड़ा और डाल रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे जैसे लम्स बिल्कुल ना हो। लम्स निकालने के बाद इसमें हम लोग थोड़ा थोड़ा करके फिर से पानी डालेंगे। देखिए अभी पूरे कप में से मैंने इतना ही पानी बचाया है, बाकी पानी यूज़ किया है। 20-25 ml ही पानी बचा है। ये हमारा बैटर देखिए रेडी हो चुका है। जैसे मैंने बताया इडली के बैटर से थोड़ा थिक ही होता है ये। तेल गरम कर देंगे और इसके हमें बनाने हैं पकौड़े। तो इस तरह से ये फर्स्ट फ्राई कर रहे हैं हम लोग। जैसे दही वड़े बनाते हैं हम लोग, तो वड़े की शेप में हम लोग ये पकौड़े पहले बनाएंगे। आप बोलेंगे पकौड़े फ्राई करने के बाद तो अलग से शेप दिख रही है, तो वो सेकेंड स्टेप है, मैं आपको आगे बताऊंगी वो कैसे करना है हमें। पहले इस तरह वड़ों की तरह हम लोग इसे फ्राई कर लेंगे। ये फर्स्ट फ्राई है। इतना फ्राई करके हम लोग रेडी करके रख सकते हैं। फिर जब भी हम सर्व करना हो वो टाइम पे हम लोग सेकेंड फ्राई कर सकते हैं।
तो इसी तरह से ही सब वड़े हम लोग फ्राई करके रख देंगे। एक बैच फ्राई हो चुकी है, इसी तरह से ही सेकेंड थर्ड बैच करेंगे जितना बेटर है। अभी नेक्स्ट स्टेप के लिए हमें करना है सेकेंड फ्राई। देखिए ये वड़े जो हमने फ्राई किए हैं वो थोड़े ठंडे हो जाने के बाद उसे हम लोग इस तरह से पीसेस में कट कर लेंगे हाथ से। नाइफ का इस्तेमाल नहीं करना है तो सन्ने पकौड़ों की जो यूनिक शेप आती है वो इसी से ही आती है। तो सब पकौड़ों को हम लोग इस तरह से तोड़ के इसे सेकेंड टाइम फ्राई करेंगे। जो फर्स्ट फ्राई वाला रहेगा वो कच्चा रहता है अंदर से। सेकेंड फ्राई करने के टाइम पे ये अच्छे से क्रिस्पी पकौड़े बनेंगे और बहुत ही टेस्टी भी। सिंधियों की फेवरेट डिश सन्ना पकोड़ा और उसके साथ चाय। अच्छे से घुमाते हुए इसे क्रिस्प फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, डाइट पे हूँ पर ये पकौड़ों की जो खुशबू है ऐसे दिल हो रही है बहुत खाऊं मैं ये। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही कुरकुरे बनते हैं ये पकौड़े। अच्छे से घुमाते हुए इसे हम लोग क्रिस्पी फ्राई कर लेंगे। ब्राउनिश कलर हो जाएगा तब तक इसे फ्राई करना है हमें। आंच को मीडियम रखेंगे, तेज़ नहीं रखना है। तेज़ आंच पे कलर तो आ जाएगा पर अंदर से जो है ये कच्चे लगेंगे पकौड़े, तो मीडियम आंच पे ही इसे फ्राई करेंगे। ये देखिए ये फ्राई हो चुके हैं, कितना बढ़िया कलर आया है। क्रिस्पी कुरकुरे सन्ना पकोड़ा, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस। इसे गर्मा गर्म चटनी या चाय के साथ सर्व करेंगे। इसी तरह से ही थोड़े थोड़े पकौड़े जो है बैचेस में फ्राई करने हैं और जैसे मैंने बताया वो वड़े बना के भी हम लोग रख सकते हैं फ्रिज में, जब चाहिए उसे फ्राई करके हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और ऐसी कौन सी रेसिपीज़ आप मेरे चैनल पे देखना चाहते हो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। कोशिश करूँगी एक एक करके सब अपलोड करूँ। सेम ये सन्ना पकोड़ा की रेसिपी जो है सिंधी में मैंने मेरे चैनल Hunar muskan ka Sindhi पे भी अपलोड की है, तो वो भी ज़रूर देखें। सिंधी और सिंधियत से रिलेटेड सब वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल के साथ बने रहें।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इंस्टाग्राम और फेसबुक पे ज़रूर फॉलो करें मुझे। और मेरा वीडियो देखने के लिए thank you.